पृथ्वी और हमारा जीवन, कक्षा सात, पाठ आठ, प्राकृतिक प्रदेश एवं जनजीवन, विषुवत रेखीय प्रदेश। हम जिस परिवेश में रहते हैं वहाँ चारों ओर तरह तरह की वनस्पतियाँ, जीव जंतु, मिट्टी, जलवायु पाई जाती है। ये सभी हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं। हम जानते हैं कि अपने देश में पर्याप्त प्राकृतिक विविधताएँ पाई जाती हैं। ये विविधताएँ हमें भूदृश्यों, प्राकृतिक वनस्पतियों, मौसमी दशाओं एवं भिन्न भिन्न प्रजाति के जीव जंतुओं आदि के रूप में दिखाई देती हैं। विभिन्न क्षेत्रों की ये प्राकृतिक विविधताएँ वहाँ के अक्षांश, समुद्र तल से ऊंचाई, तापमान, वर्षा, मिट्टी, मृदा आदि द्वारा प्रभावित होती है। वर्षा, तापमान, आर्द्रता, वायुदाब आदि के दीर्घकालीन सम्मिलित रूप को जलवायु कहते हैं। इस प्रकार जब किसी विस्तृत क्षेत्र में जलवायु, मृदा, वनस्पतियों में औसत एक रूपता पाई जाती है तो उसे प्राकृतिक प्रदेश कहते हैं। किसी प्राकृतिक प्रवेश में प्रदेश में पर्यावरणीय भिन्नताएं बहुत कम होती हैं, जबकि दो अलग-अलग प्राकृतिक प्रदेशों में ये भिन्नताएं बहुत अधिक होती हैं। प्राकृतिक प्रदेशों को विभाजित करने का मुख्य आधार वहाँ की जलवायु होती है, क्योंकि जलवायु ही किसी प्राकृतिक प्रदेश की मृदा, वनस्पतियों, जीव जंतु एवं मानव जनजीवन को सबसे अधिक प्रभावित करती हैं। आइए इनके विषय में जानें। पृथ्वी को विभिन्न ताप कटिबंधों में बांटा गया है। ये ताप कटिबंध जलवायु को प्रभावित करते हैं। इस कारण पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार की जलवायु पाई जाती है। जलवायु की इस विविधता के आधार पर विश्व को निम्नलिखित प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। पहला, उष्णकटिबंधीय प्रदेश, जिसको बोलते हैं ट्रॉपिकल जोन। विषुवत रेखीय प्रदेश, सवाना प्रदेश, मानसूनी प्रदेश, मरुस्थलीय प्रदेश। दो, शीतोष्ण कटिबंधीय प्रदेश, टेम्परेट जोन। भूमध्य सागरीय प्रदेश, घास के मैदान, मध्य अक्षांशीय मरुस्थल, पश्चिम यूरोप तुल्य प्रदेश, चीन तुल्य या सेंट लॉरेंस तुल्य प्रदेश। तीसरा, शीत कटिबंधीय प्रदेश, फ्रिजिड जोन, टुंड्रा प्रदेश, टैगा प्रदेश। विषुवत रेखीय प्रदेश। विषुवत रेखीय वृत्त या भूमध्य रेखा के 10 डिग्री उत्तर व 10 डिग्री दक्षिण दक्षिण अक्षांशों के बीच के भाग को देखिए।
यह है डायग्राम महत्वपूर्ण ताप कटिबंध। तो विषुवत वृत्त कहाँ पर है? ये है बीच में, ठीक है। और क्या क्या है? ये दक्षिणी ध्रुव है और ये उत्तरी ध्रुव ध्रुव है। उत्तरी शीत कटिबंध ये है, कर्क रेखा ये है, विषुवत वृत्त ये है, मकर रेखा ये है और दक्षिणी शीत कटिबंध ये है। और यहाँ पे दक्षिणी ध्रुव वृत्त, दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध ये है और ये उष्ण कटिबंध और ये उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध और ये उत्तरी ध्रुव वृत्त। यहाँ पर विषुवत रेखीय प्रदेश का विस्तार इस प्रदेश के विषुवत वृत्त के निकट होने के कारण इसे विषुवत रेखीय या भूमध्य रेखीय प्रदेश इक्वेटोरियल रीजन कहते हैं। इस प्रदेश का विस्तार दक्षिणी अमेरिका के अमेजन घाटी व उत्तरी पश्चिमी तट, अफ्रीका की कांगो घाटी, गिनी तट व पूर्वी तट और एशिया के पूर्वी द्वीप समूह क्षेत्रों में है। एटलस देखकर आप उन देशों का नाम अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिखिए जहाँ विषुवत रेखीय प्रदेश पाए जाते हैं। तो आपने विषुवत रेखीय प्रदेश कहाँ पाए जाएंगे? इस पर, विषुवत वृत्त पर, बीच में जहाँ पर आते हैं वहाँ पर। जलवायु क्लाइमेट। विषुवत रेखीय प्रदेश में तापमान पूरे वर्ष अधिक और एक समान रहता है। इस क्षेत्र में वर्षा भी खूब होती है। यहाँ सुबह मौसम साफ रहता है व अच्छी धूप होती है और दोपहर बाद प्रतिदिन तेज वर्षा होती है। इस क्षेत्र में वायु शांत रहती है, अधिक ताप व नमी के कारण उमस होती है। इस प्रकार की जलवायु मानव के लिए अस्वास्थ्यकर अस्वास्थ्यकर एवं कष्टदायक है। ये देखिए, ये फोटो है सदाबहार वन का। नेक्स्ट, क्या आप बता सकते हैं अधिक वर्षा और अधिक तापमान वाले इस क्षेत्र में किस प्रकार की वनस्पति होती होगी? यहाँ किस प्रकार के जीव जंतु रहते होंगे और कैसे? यहाँ मानव जीवन कैसा होगा? आइए जानकारी करें। वनस्पतियाँ, वेजिटेशन। यहाँ पर अधिक गर्मी व वर्षा होने के कारण सदाबहार वन पाए जाते हैं। ये वन सदैव हरे भरे रहते हैं तथा इतने घने व ऊंचे होते हैं कि सूर्य की किरणें पृथ्वी की सतह तक नहीं पहुँच पाती हैं। यहाँ के वृक्षों के नीचे कई प्रकार की लताएं, झाड़ियाँ, घास एवं जंगली फूल आदि उगते हैं। यहाँ की लताएं वृक्षों को आपस में इस तरह लपेटे रहती हैं कि हाथी जैसा शक्तिशाली जानवर भी वनों में घुसते समय घबराता है। इस क्षेत्र में रबड़, सिनकोना, रोजवुड, ताड़, महोगनी, आबनूस आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। सिनकोना वृक्ष की छाल से मलेरिया की दवा कुनैन बनाई जाती है। आप अपने आसपास जाने आ, पाए जाने वाले वृक्षों की सूची बनाइए। अब जीव जंतु एनिमल्स देखते हैं कौन कौन से पाए जाते हैं यहाँ। आप जानते हैं कि विषुवत रेखीय प्रदेश में बहुत घने वन पाए जाते हैं। यहाँ वनस्पतियों का भरा पूरा संसार है। इस कारण यहाँ बहुत बड़ी संख्या में विविध प्रकार के जीव जंतु मिलते हैं।
यहाँ पेड़ों पर रहने वाले मेंड्रिल बंदर, चिंपैंजी लंगूर, मकड़ा बंदर, गिलहरी बंदर, मानेत स्लोथ मानेड स्लोथ ये है मानेड स्लोथ, जहरीले सांप, छिपकली, मेढक, अजगर आदि पानी में रहने वाले दरियाई घोड़ा, कैमेन मगरमच्छ, एनाकोंडा सांप, घड़ियाल आदि एवं खुले वनों में रहने वाले जंगली भैंसे, हाथी, गोरिल्ला, गैलेपेगास कछुआ आदि जानवर और बहुत बड़ी संख्या में पक्षी और कीड़े मकोड़े पाए जाते हैं। ये गैलेपे गैलेपेगास कछुआ है, ये है गिलहरी बंदर, ये वाला, और ये है मकड़ा बंदर, और ये है तोता। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इन वनों में पाई जाने वाली सीसी नामक जहरीली मक्खी के काटने से मनुष्य को नींद की बीमारी स्लीपिंग सिकनेस हो जाती है। और ये पाया जाने वाला, यहाँ पाया जाने वाला सांप एनाकोंडा। मानव जीवन, ह्यूमन लाइफ। आप सोच रहे होंगे कि यह क्षेत्र तो वनस्पतियों एवं जीवों से भरा पूरा है, इसलिए यहाँ मानव का जीवन आसान व अच्छा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इस क्षेत्र की नम व गर्म जलवायु स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है हानिकारक है। इस कारण यहाँ की जनसंख्या विरल और कम है। दक्षिणी अमेरिका में अमेजन तथा अफ्रीका में जायरे नदियों की घाटियों में कुछ आदिवासी जनजातियाँ निवास करती हैं, जिन्हें अमेजन घाटी में बोरो, जायरे घाटी में पिग्मी तथा मलाया में सेमांग कहा जाता है। ये लोग छोटे कद, काले रंग, मोटे होंठ, घुंघराले बाल, चपटी नाक और छोटी आंखों वाले होते हैं। आज के वैज्ञानिक युग में भी यहाँ की जीवन पद्धति प्राकृतिक प्रधान है। यहाँ के लोग मुख्यतः नदियों के किनारे बसते हैं, जिससे इन्हें पीने के पानी तथा जलमार्ग से आने जाने की सुविधा रह सुविधा रहती है। ये पेड़ों पर मचान बनाकर लकड़ी व घास के घर बनाते हैं और इन्हीं घरों में निवास करते हैं। यहाँ के लोग भोजन हेतु मुख्यतः मांस पर आधारित है। ये लोग कॉफ़ी, मक्का, कोको, अनाज आदि की खेती भी करते हैं। पिग्मी लोग कमर से घुटने तक वृक्षों की छाल व पत्ते से शरीर को ढकते हैं। ये फोटो है विषुवत रेखीय प्रदेश में जीवन, इस तरह से लोग रहते हैं। अमेजन तथा जायरे घाटी के लोगों का व्यवसाय और ये शिकार करते हुए पिग्मी लोग। शिकार, जंगली पशुओं का शिकार करते हैं और मछली पकड़ते हैं। जंगली पशुओं का शिकार करते हैं मांस के लिए, खाल व हड्डियों के लिए, मछली पकड़ते हैं मांस के लिए, तेल व चर्बी के लिए। वन वस्तु इकट्ठा करना, क्या क्या इकट्ठा करते हैं? कंदमूल, फल, केला आदि खाने के लिए, लकड़ी के लट्ठे मकान बनाने के लिए, तेल वाले ताड़ के फल, जड़ी बूटी, हाथी दांत, जानवरों की खाल, जंगली रबड़ का दूध। इन वस्तुओं को बेचकर अपनी आवश्यकता की चीज़ें खरीदता खरीदते हैं ये लोग। चलती फिरती खेती, झूम खेती करना, जंगलों में आग लगाकर कुछ भूमि साफ करना, साफ की गई भूमि पर खुरपी कुदाल से खेती करना, चार या छः वर्ष बाद भूमि का उपजाऊपन कम हो जाने पर दूसरी जगह की तलाश करना, दूसरी जगह पर फिर भूमि साफ कर इसी प्रकार खेती करना, पेड़ से रबड़ का दूध निकालते हुए।
दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में इंडोनेशिया का जावा द्वीप अन्य विषुवत रेखीय क्षेत्रों से भिन्न है। इस द्वीप पर लावा मिट्टी के पाए जाने तथा तकनीकी विकास के कारण यहाँ के किसान वर्षों से खेती करते चले आ रहे हैं, इसलिए यहाँ अधिक जनसंख्या है। विषुवत रेखीय प्रदेश के लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाने हेतु भी प्रयास किए जा रहे हैं। यह क्षेत्र खनिजों में धनी है। यहाँ के बॉक्साइट, निकेल, तांबा, टिन, तेल आदि खनिजों को निकालने के लिए मशीनें लगाई गई हैं। अनाज उगाने हेतु बड़े बड़े फार्म बनाए जा रहे हैं। इन सब के लिए जंगलों को जंगलों को काटा जा रहा है, जिससे पौधे व जीवों की अनेक प्रजातियां नष्ट होती जा रही हैं। यह स्थिति पर्यावरण के लिए बहुत हानिकारक है। और भी जाने हैं। ब्राज़ील संसार के ब्राज़ील संसार के विषुवत रेखीय सदाबहार वनों का सबसे अधिक क्षेत्रफल और सबसे अधिक कहवा पैदा करने वाला देश है। गिनी तट को बीमारियों के कारण श्वेत निवासियों की कब्र कहा जाता है। ये पार्ट यहाँ पर ख़त्म होता है और इसके आगे भी इस पार्ट के क्वेश्चन आंसर्स अभ्यास देखते हैं।